Hello everyone, welcome to my channel. आज हम पढ़ेंगे class 8 का चैप्टर नंबर 3 संश्लेषित तंतु एवं प्लास्टिक। इस वीडियो में हम पार्ट 2 कवर करेंगे। तो आइए अब हम शुरू करते हैं। आप सभी बच्चों को अपनी स्क्रीन पर अनेक चीजें दिखाई दे रही होंगी, जैसे कि ये बाल्टी, कुछ खिलौने या फिर पानी की बॉटल। क्या आप बच्चे मुझे बता सकते हैं ये सभी चीजें किसकी बनी हैं? बच्चों, ये सभी चीजें बनी हैं प्लास्टिक की। किसकी? प्लास्टिक की। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे प्लास्टिक के बारे में। प्लास्टिक क्या है? संश्लेषित रेशे की तरह प्लास्टिक भी एक बहुलक है। हमने अपनी वीडियो में बहुलक के बारे में पढ़ा था, आप सभी बच्चों को वो याद होगा। तो संश्लेषित रेशे की तरह प्लास्टिक भी क्या है? एक बहुलक है। ये सब चीजें किससे बनी हैं बच्चों? प्लास्टिक से बनी हैं। प्लास्टिक हमारी जिंदगी का एक अहम हिस्सा बन चुका है। आप देखेंगे आपके आसपास बहुत सी वस्तुएं होंगी जो किसकी बनी हैं? प्लास्टिक की बनी हैं। अब बात करेंगे बच्चों, प्लास्टिक कितने प्रकार की है? प्लास्टिक दो प्रकार की है। पहला है थर्मोप्लास्टिक और दूसरा है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। तो हमने क्या सीखा? प्लास्टिक कितने तरीके की है? दो तरह की, एक थर्मोप्लास्टिक और दूसरा थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। तो आइए अब हम इनके बारे में थोड़ा और डिटेल में जानते हैं। तो सबसे पहले बात आती है थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक होता क्या है। बच्चों, आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। तो मैं आप सभी बच्चों से रिक्वेस्ट करूंगी कि इस टॉपिक को बहुत अच्छे से समझें, ठीक है। तो आइए अब हम थर्मोप्लास्टिक के बारे में जानते हैं। ऐसा प्लास्टिक जो गर्म करने पर आसानी से विकृत हो जाता है या आसानी से मुड़ जाता है, उसे हम कहेंगे थर्मोप्लास्टिक। मतलब बच्चों, कुछ प्लास्टिक ऐसी होती है जिसको हम गर्म करते हैं तो वो मुड़ जाती है, उसकी शेप जो है, उसका जो आकार है वो बदल जाता है। ऐसी प्लास्टिक क्या होती है? थर्मोप्लास्टिक। सेकंड पॉइंट है, इन्हें एक बार सांचे में ढाल दिया जाए तो इन्हें ऊष्मा देकर नरम किया जा सकता है। इनका उपयोग खिलौने, कंघियां आदि बनाने के लिए किया जाता है। उदाहरण पॉलिथीन और पीवीसी। अब मैं आप सब बच्चों को एक एक करके इनके बारे में बताती हूँ। तो बच्चों, पहली चीज जो हमने सीखी थर्मोप्लास्टिक के बारे में वो क्या है? ऐसा प्लास्टिक जो गर्म करने पर अपना आकार आसानी से बदल दे या फिर आसानी से मुड़ जाए, उस प्लास्टिक को क्या कहेंगे? थर्मोप्लास्टिक। दूसरा पॉइंट क्या था कि अगर हम इसे सांचे में डाल दें तो इसको ऊष्मा देकर नरम किया जा सकता है, ये भी सही बात है।
थर्ड पॉइंट था कि इससे हम क्या बनाते हैं? कंघियाँ या फिर खिलौने। आपको यहाँ पे ये चित्र दिखाई दे रहे होंगे। मान लीजिए बच्चे, मेरे पास एक कंघी है। उस कंघी को अगर मैं गैस के ऊपर गर्म करूँगी तो आपको क्या लगता है, क्या होगा? सोचो सोचो। आप देखेंगे कि जैसे ही मैंने कंघी को गर्म किया या फिर गैस के ऊपर रखा, कंघी पिघल जाएगी, है ना? या फिर उसके आकार में परिवर्तन आ जाएगा। हमारी जो कंघी है वो आसानी से मुड़ जाएगी। तो कंघी किस प्लास्टिक से बनी होती है? थर्मोप्लास्टिक से। आप सभी बच्चों को ये अच्छे से समझ आ गया होगा। हम एक और उदाहरण ले लेते हैं। मान लीजिए मेरे पास एक प्लास्टिक की पन्नी है। क्या है? एक पॉलिथीन है। अगर मैं उस पॉलिथीन को जला दूँगी तो वो अपना आकार बदल देगी, वो आसानी से मुड़ जाएगी। तो जो पॉलिथीन है वो कैसे प्लास्टिक की बनी होती है? थर्मोप्लास्टिक की। समझ आया सबको? अब हम बात करते हैं बेटा थर्मोसेटिंग प्लास्टिक की। ऐसा प्लास्टिक जो गर्म करने पर नहीं मुड़ता उसे हम कहते हैं थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। बच्चों, कुछ प्लास्टिक ऐसी होती है जिसे हम गर्म करते हैं तो भी वो नहीं मुड़ती है। ऐसी प्लास्टिक को कहा जाता है थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। इन्हें एक बार सांचे में ढाल दिया जाए तो ऊष्मा देकर नरम नहीं किया जा सकता। मतलब कि अगर हमने इन्हें सांचे में ढाल दिया तो ये अपना आकार नहीं बदलेंगे। अगर हम इन्हें गर्म करेंगे तो भी ये नरम नहीं पड़ेंगे। इनका उपयोग बिजली के स्विच, रसोई के बर्तन आदि बनाने के लिए किया जाता है। उदाहरण है बेकलाइट और मेलामाइन। तो बच्चों, थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का इस्तेमाल हम कहाँ करते हैं? बिजली के स्विच बनाने में या फिर रसोई के बर्तन बनाने में। आपने देखा होगा हमारी रसोई में कई बर्तन ऐसे होते हैं जो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के बने हैं। जैसे कि कुछ बर्तन होते हैं जो हम माइक्रोवेव ओवन में रखते हैं, उनके अंदर हमारा खाना तो गर्म हो जाता है लेकिन हमारी प्लास्टिक नहीं पिघलती है, है ना? ऐसे ही बेटा जो बिजली के स्विच हैं आपके घर पे, अगर उन्हें गर्म करेंगे तो वो पिघलेंगे नहीं। क्यों? क्योंकि वो थर्मोसेटिंग प्लास्टिक से बने होते हैं। आप सभी बच्चों को इनके उदाहरण अच्छे से याद करने हैं। थर्मोसेटिंग प्लास्टिक का उदाहरण क्या बताया? बेकलाइट और मेलामाइन। अब हम थर्मोसेटिंग प्लास्टिक के कुछ और अन्य प्लास्टिक्स के बारे में बात करेंगे। तो पहला है बेटा बेकलाइट। यह ऊष्मा एवं विद्युत का कुचालक है। मतलब कि जो बेकलाइट है वो बिजली का और ऊष्मा का, मतलब कि हीट का, गर्मी का क्या है? कुचालक।
इसका उपयोग हम बिजली के स्विच या फिर कुकर के हत्तों आदि बनाने में करते हैं। बेकलाइट का इस्तेमाल हम किस लिए करते हैं? बिजली के स्विच बनाने में, या फिर आपने देखा होगा जो कुकर के हैंडल होते हैं, जितने भी हमारे रसोई के हैंडल होते हैं उनको बनाने में करते हैं। अब ये बिजली का कुचालक है, ये बात कैसे याद रखी जाए? आप जब भी बेटा किसी बिजली के स्विच को हाथ लगाते हैं तो आपको करंट नहीं लगता। क्यों? क्योंकि वो बेकलाइट से बना है, है ना? और बेकलाइट क्या है? विद्युत का कुचालक। ऐसे ही जब मम्मी खाना बनाती हैं कुकर में तो कुकर तो गर्म हो जाता है, लेकिन जो हैंडल है वो गर्म नहीं होता और हम अपने कुकर को आसानी से एक जगह से दूसरी जगह रख पाते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि वो जो हैंडल है बेकलाइट का बना होता है और बेकलाइट ऊष्मा का कुचालक है। नेक्स्ट है बेटा मेलामाइन। मेलामाइन यह आग का प्रतिरोधक है। इसमें अन्य प्लास्टिक की अपेक्षा में ऊष्मा को सहने की अधिक क्षमता होती है। इसका उपयोग रसोई के बर्तन और आग रोधी कपड़े बनाने के लिए किया जाता है। बेटा जो मेलामाइन होता है वो बाकी प्लास्टिक के बदले इसमें ज़्यादा क्षमता होती है आग सहन करने की, ठीक है? मतलब ये जल्दी से नहीं पिघलता है, ये प्लास्टिक बहुत लेट पिघलेगा। और ये जो प्लास्टिक है इसका इस्तेमाल हम करते हैं रसोई के बर्तन बनाने में या फिर आग रोधी कपड़े बनाने में। जब कहीं भी आग लग जाती है तो आग को बुझाने के लिए टीम आती है ना, उन्हें एक तरह के कपड़े पहनने होते हैं ताकि उस आग से उन्हें नुकसान ना हो। तो उनके जो कपड़े हैं वो भी मेलामाइन से बने होते हैं। क्यों? क्योंकि मेलामाइन आग रोधी है, ठीक है, वो आग का प्रतिरोधक है, आग को रोकता है, उसको आग से फर्क नहीं पड़ता, वो पिघलता नहीं है। आप इस चित्र में देख सकते हैं ये जो बर्तन है ये मेलामाइन के बने हैं। अगर हम इसे माइक्रोवेव ओवन में रखेंगे खाना गर्म करने के लिए तो खाना तो गर्म होगा, लेकिन जो हमारी प्लेट है या जो हमारी कटोरी है वो पिघलेगी नहीं, ठीक है। अगला है बेटा टेफ्लॉन। इस प्रकार के प्लास्टिक पर तेल और जल चिपकता नहीं है। दूसरा पॉइंट, इसका उपयोग भोजन पकाने के पात्रों में किया जाता है। आपने देखा होगा इस चित्र में हमने एक फ्राई पैन दिखा रखा है, आपके घर में भी इस तरीके का फ्राई पैन होगा। ये जो फ्राई पैन है बेटा ये बना है टेफ्लॉन का। टेफ्लॉन की क्या खास बात है बेटा, इस प्लास्टिक पर तेल और जल चिपकता नहीं है। तो पेपर में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि बेकलाइट का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है। बेकलाइट का इस्तेमाल बिजली के स्विच और कुकर के हत्तों को बनाने में किया जाता है। मेलामाइन का इस्तेमाल रसोई के बर्तन बनाने में किया जाता है और आगरोधी कपड़े बनाने में भी। और टेफ्लॉन का इस्तेमाल भोजन पकाने के पात्रों में किया जाता है। क्यों? क्योंकि इस पर तेल और जल चिपकता नहीं है। मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी बच्चों को ये टॉपिक बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। प्लास्टिक के अभिलाक्षणिक गुण। बच्चों, प्लास्टिक हमें अपने आसपास हर जगह दिखाई देती है। आप देखेंगे आपके आसपास जितनी भी वस्तुएं हैं ज़्यादातर किससे बनी है? प्लास्टिक से। तो अब हम जानते हैं प्लास्टिक में ऐसे क्या-क्या गुण हैं जो हम प्लास्टिक का इतना इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, फर्स्ट पॉइंट आता है बेटा, प्लास्टिक वायु और जल से अभिक्रिया नहीं करती है, राइट। आपने देखा होगा जो पानी है वो हम किस में स्टोर करके रखते हैं? प्लास्टिक की बॉटल में। मतलब कि जो हमारी प्लास्टिक है वो पानी के साथ अभिक्रिया नहीं होएगी, वो पानी के टच में आने के बाद खराब नहीं होती। ऐसे ही जो प्लास्टिक है वो वायु में भी अभिक्रिया नहीं करती है। अगर मैं किसी भी प्लास्टिक के पदार्थ को हवा में रख दूंगी, ऐसे ही वायु में अगर कहीं भी रख देंगे तो वो उसके साथ रिएक्ट नहीं करेगी, कोई भी अभिक्रिया नहीं करेगी। ठीक है, तो पहली चीज हमने क्या सीखी? प्लास्टिक वायु और जल से अभिक्रिया नहीं करती है। दूसरा पॉइंट, प्लास्टिक ऊष्मा एवं विद्युत का कुचालक है। ये बात हम पहले भी सीख चुके हैं, है ना। प्लास्टिक ऊष्मा और विद्युत का कुचालक है, इसलिए बिजली के तार प्लास्टिक से ढके होते हैं। आपने देखा होगा आपके घर में या आसपास जितने भी बिजली के तार हैं वो किससे ढके हुए हैं? एक प्लास्टिक से। क्यों? क्योंकि प्लास्टिक क्या है? बिजली का, विद्युत का कुचालक है। ठीक है, बिजली हमें करंट नहीं मार सकती। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर हमने एक प्लास्टिक का तार लगा दिया है। थर्ड पॉइंट है बेटा, प्लास्टिक हल्का और मजबूत होता है और ज्यादा चलता है। प्लास्टिक कैसी है? बहुत ही लाइट एंड वेट होती है, है ना। मान लीजिए मेरे पास एक प्लास्टिक की बॉटल है और दूसरी तरफ मेरे पास एक लोहे की या किसी और धातु की बॉटल है, तो कौन सी बॉटल ज्यादा हल्की होगी? जाहिर सी बात है बेटा, जो प्लास्टिक की बॉटल है वो ज्यादा हल्की होगी। तो अब हम एक और उदाहरण ले लेते हैं। मान लीजिए मेरे पास एक ग्लास है, एक ग्लास है प्लास्टिक का और दूसरा ग्लास है किसी भी धातु का, तो कौन सा ग्लास ज्यादा हल्का होगा? ऑब्वियस सी बात है बेटा कि जो प्लास्टिक का ग्लास है वो ज्यादा हल्का होगा। ऐसे ही आप बच्चे भी कोई ना कोई एक उदाहरण जो भी आपके दिमाग में आए वो कमेंट सेक्शन में लिख के मुझे ज़रूर बताएं।
फोर्थ पॉइंट, प्लास्टिक को किसी भी आकार में ढाला जा सकता है। बच्चों, इसका मतलब है कि जो प्लास्टिक है उसको हम कोई भी आकार दे सकते हैं, कोई भी शेप, कोई भी साइज दे सकते हैं। आपके आसपास जो इतनी प्लास्टिक की चीज़ें हैं, आपने देखा होगा सभी का आकार अलग है। इसका मतलब प्लास्टिक को हम किसी भी आकार में ढाल सकते हैं। तो सभी बच्चों को ये पॉइंट्स बहुत अच्छे से समझ आ गए होंगे। नेक्स्ट है बेटा प्लास्टिक और पर्यावरण। जो हम प्लास्टिक इतना इस्तेमाल कर रहे हैं वो हमारे पर्यावरण के लिए अच्छी है या नहीं है, या फिर हम क्या-क्या स्टेप्स अपना सकते हैं कि वो हमारे पर्यावरण को हानि ना पहुंचाए। तो बच्चों, यहाँ हम बात करेंगे दो चीज़ों के बारे में। पहला है जैव निम्नीकरणीय और दूसरा है जैव अनिम्नीकरणीय। जानते हैं ये होता क्या है। जो पदार्थ प्राकृतिक प्रक्रिया द्वारा अपघटित हो जाते हैं उन्हें हम कहेंगे जैव निम्नीकरणीय। उदाहरण सब्जी के छिलके, बचा हुआ भोजन, कपड़ा या फिर लकड़ी, जैसा कि आप इस चित्र में भी देख सकते हैं। मान लीजिए कि हमारी जो किचन में जितना भी कूड़ा निकलता है, खीरे का या टमाटर का, प्याज का, जो भी आपने सब्जी काटी, अगर हम उसे कहीं भी फेंक देंगे, मिट्टी में मान लो हमने उसे फेंक दिया, तो कुछ टाइम बाद क्या होगा बच्चों, वो जो सब्जी के छिलके हैं वो एक प्राकृतिक प्रक्रिया द्वारा अपने आप ही अपघटित हो जाएंगे, है ना। ऐसे ही एक कागज या लकड़ी का टुकड़ा या फिर जो बचा हुआ भोजन है वो हम मिट्टी में कहीं भी दबा देते हैं, तो कुछ टाइम बाद आप देखेंगे वो जो पदार्थ है वो अपने आप ही अपघटित हो जाता है। किसके द्वारा? सूक्ष्म जीवों के द्वारा। लेकिन कुछ पदार्थ ऐसे भी होते हैं बेटा जो अपने आप अपघटित नहीं होते हैं, उन्हें हम कहेंगे जैव अनिम्नीकरणीय। जो पदार्थ प्राकृतिक प्रक्रिया द्वारा सरलता से विघटित नहीं होते हैं उन्हें जैव अनिम्नीकरणीय कहा जाता है। उदाहरण एल्यूमिनियम और प्लास्टिक की थैलियां। मान लीजिए हम प्लास्टिक की थैलियां ऐसे ही फेंक दे कहीं भी या मिट्टी में कहीं दफना दे, आप देखेंगे कुछ साल बाद भी आपको वो प्लास्टिक की थैली वैसी की वैसी ही नजर आएगी, मतलब कि वो अब घटित नहीं हुई है, वो अभी भी वैसी की वैसी ही है। आप सभी बच्चे इस एक्सपेरिमेंट को अपने घर पर भी करके देख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, मान लीजिए आप दो गमले लेते हैं, उसमें मिट्टी डाल लो और अब जो सब्जी के छिलके हैं आप उनको मिट्टी के नीचे दबा दो। ऐसे ही आप दूसरे गमले में एक प्लास्टिक की पॉलीथिन को मिट्टी के अंदर दबा दो।
आप एक हफ्ते बाद देखेंगे जो सब्जी के छिलके हैं वो तो अपघटित आसानी से हो जाएंगे, लेकिन जो प्लास्टिक की थैली है वो वैसी की वैसी ही रहेगी। तो बच्चों, जो पदार्थ प्राकृतिक प्रक्रिया द्वारा अपघटित हो जाएंगे उन्हें हम क्या कहेंगे? जैव निम्नीकरणीय। और जो पदार्थ सरलता से विघटित नहीं होंगे उन्हें हम क्या कहेंगे? जैव अनिम्नीकरणीय। तो क्या आप बच्चे मुझे बताएंगे कि प्लास्टिक क्या है? जैव निम्नीकरणीय है या जैव अनिम्नीकरणीय है? अगर आपको इसका जवाब पता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के मुझे बताएं। अगला टॉपिक है बेटा, पर्यावरण में प्लास्टिक आसानी से विघटित नहीं होता, यह कई वर्षों तक बना रहता है, जो पर्यावरण प्रदूषण का कारण है। आप देखेंगे आज के टाइम में जो सबसे बड़ी समस्या हम लोगों को हो रही है वो है प्लास्टिक की, है ना? क्योंकि जो प्लास्टिक है वो अपघटित नहीं हो पाता है। प्लास्टिक के कारण क्या हो रहा है, जो हमारा पर्यावरण है वो प्रदूषित हो रहा है। जो भी प्लास्टिक की थैलियां हैं, हम लोग क्या करते हैं, उन थैलियों को यहाँ वहाँ फेंक देते हैं। जो पानी की बॉटल है उनको भी हम ऐसे ही फेंक देते हैं। उसके कारण क्या हो रहा है, प्रदूषण बढ़ रहा है। जैसा कि आप इस चित्र में भी देख सकते हैं कि इस नदी के किनारे इतना सारा प्लास्टिक इकट्ठा हो गया है। इससे जो जल में रहने वाले जीव हैं उन्हें भी बहुत सी समस्याएं होती हैं। अगला पॉइंट है, जब हम इसे जलाते हैं तो इसमें से विषैला धुआं निकलता है जो पर्यावरण प्रदूषित करता है। बच्चों, जब प्लास्टिक को जलाया जाता है तो इसके अंदर से बहुत ही जहरीला धुआं निकलता है और इससे क्या होता है, वायु प्रदूषण होता है। इससे जो हमारा पर्यावरण है वो और ज़्यादा दूषित हो जाता है। तो हम प्लास्टिक से अपने पर्यावरण को कैसे बचाएं, तो बात करेंगे बच्चों अब हम फोर आर के बारे में। क्या हैं ये फोर आर जो पर्यावरण हितैषी हैं, आइए जानते हैं। पहला है उपयोग कम करिए, मतलब कि रिड्यूस। इसमें हम क्या सीखते हैं बेटा, जो प्लास्टिक है उसका इस्तेमाल हमें कम से कम करना है, मतलब प्लास्टिक का यूज हमें क्या करना है, रिड्यूस। दूसरा आता है पुनः उपयोग करिए, जो प्लास्टिक है उसका बार-बार इस्तेमाल करिए, मतलब कि रीयूज। तीसरा है पुनः चक्रण, उसको रिसाइकल करें, जो प्लास्टिक वेस्ट हो गई है उसको दोबारा से रिसाइकल करो। और फोर्थ है बेटा पुनः प्राप्ति, मतलब कि रिकवर। ये फोर आर आप सभी बच्चों को अच्छे से याद होने चाहिए, ये पेपर में पूछे जाते हैं। तो फोर आर क्या है? Reduce, reuse, recycle and recover. इसी के साथ बच्चों हमारा आज का ये टॉपिक यहीं पे ख़त्म होता है।
Thank you for watching. अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.